नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं हमने टमाटर, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च लिया है और आज हम टमाटर का भरता बनाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं हमने टमाटर को बीच से ऐसे कट कर लिया है और फ्राई पैन में हमने थोड़ा सा तेल डाला है सरसों का और टमाटर को इस तरह से पलट के रख देंगे। गैस का फ्लेम कम रखेंगे, इसको कम आंच में पकाना है। तो इसको अलटते पलटते हुए पकाएंगे। इसको दो मिनट के लिए हमने ढक दिया है और इसके बाद हमने इसको पलट दिया है, देख सकते हैं। और इसको अलट पलट के अच्छे से सेकना है बिल्कुल, जो कि टमाटर एकदम पक जाए, इस तरह से इसको सेकना है। तो दो मिनट के लिए हमने फिर से इसको ढक दिया है और देखिए इसको हम खोल के देख रहे हैं तो टमाटर पक गया है और इसका छिलका जो है ना पकने के बाद आराम से उतर जाता है। तो आप किसी भी चीज़ से इसको उतार सकते हैं। अगर आप लोग ऐसे गैस पे रखे रखे नहीं उतार सकते हैं तो गैस बंद करके और पैन को नीचे उतार के और हाथों से भी इसको खींचेंगे ना तो ये निकल जाएगा आराम से। गरम आंच पे मत करिएगा, नहीं तो आप लोग को मतलब गरम लगेगा, जल जाएगा हाथ। तो इसलिए हमने तो इसको इस पे ही रखे रखे इससे हमने निकाल दिया और इसको किसी चम्मच से या मैसर से इसको ऐसे मैश कर लीजिएगा बिल्कुल। और इसमें हम डालेंगे चार पांच लहसुन की कलियां, देख सकते हैं इसको हमने बीच से कट कर लिया है। हम चाहें तो तेल के साथ भी डाल सकते थे, लेकिन तेल के साथ डालने से वो अच्छी तरह पक जाएगा तो इतना स्वाद नहीं आता है भरता में। इसलिए इसमें थोड़ा भरता वगैरह चटनी में कच्चापन लहसुन का रहता है ना तो ही अच्छा लगता है। लहसुन का, प्याज का, मिर्च का तो अच्छा लगता है, पकने के बाद वो अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए हमने इस टाइम डाला है। और प्याज डाली हूँ, हरी मिर्च डाली हूँ और ये हमने आग में पकाया था, जो देसी आग बनते नहीं है गोसे वगैरह के, उस आग में हमने इस आलू को पकाया था, भून रखा है देसी तरीके से। तो ये आलू को भी हमने मैश कर दिया इसमें। और थोड़ी सी दो पिंच के करीब गरम मसाला डालेंगे। आप लोग डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, इसकी जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और ये है लाल मिर्ची पाउडर, तो आप लोग जितना तीखा पसंद करना चाह खाते हैं, पसंद करते हैं, उसी के हिसाब से डालिएगा। तो हमने हरी मिर्च भी डाला है दो तीन और लाल मिर्ची भी डाला है आधा चम्मच के करीब। तो इनको अच्छे से हम मिक्स, पहले लहसुन को अच्छे से हम मैश कर लेंगे तो छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाएगा। और बाकी सारे चीज़ों को इस तरह मिक्स कर लेंगे। कहीं कहीं आलू अगर मतलब खड़ा है तो उसको बड़े बड़े डले में है तो उसको मैश कर लीजिएगा दबा दबा के। तो इस तरह से आप लोग भरता बनाएंगे ना, टमाटर और आलू मिक्स। आलू आप लोग डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे।
तो नमक हमने पहले भी डाला था, हमने बताना भूल गई थी मैं। तो ये टमाटर जब हमने डाला था ना, उस टमाटर को पलटते हुए उसमें थोड़ा सा नमक डाले थे कि वो अच्छे से पक जाए। तो देख सकते हैं भरता बन के तैयार हो गया है। हमने इधर प्लेटिंग भी कर लिया है और बहुत टेस्टी बना है ये भरता। आप लोग भी अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। और हाँ, याद दिला देते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन भी दबाइएगा। तो आप लोग अगर सरसों का तेल कच्चा खाना पसंद करते हैं तो ऊपर से डाल दीजिएगा, बहुत टेस्टी लगता है ये भरता में। और अगर नहीं पसंद है तो स्किप भी कर सकते हैं, किसी किसी को पसंद होता है, किसी को नहीं पसंद होता है। तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारा झटपट बनने वाला टमाटर का भरता आप लोग को कैसा लगा। और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में भी शेयर करिए। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, जैसे दाल चावल, भौरी, लिट्टी, रोटी, परोठा, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो देख सकते हैं ना, आ रहा है ना मुंह में पानी। तो मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।